आपने ऐसे पकौड़े कभी खाए हैं? आपने तो प्याज, हरी मिर्च, पालक के पकौड़े खाए होंगे, मगर आलू के पकौड़े खाकर तो देखिए, ये एकदम हल्के फुल्के क्रिस्पी और करारे बनते हैं। ये कुरकुरे भी होते हैं, इसलिए इसका टेस्ट तो बहुत ही बढ़िया होता है। बारिश के मौसम में सुबह के चाय के साथ ऐसे पकौड़े खाने का मज़ा तो कुछ और ही होता है। ऐसे पकौड़े बनाना तो बहुत ही आसान है और ये झटपट भी बन जाते हैं। सुबह की जल्दबाजी में चाय के साथ नाश्ते के लिए ऐसे पकौड़े बनाएँगे तो घर वाले मज़े से खाएँगे, क्योंकि ये बहुत ही क्रिस्पी, करारे और टेस्टी लगते हैं। अगर आपके घर में कोई मेहमान भी आए हो तो ऐसे पकौड़े बनाकर उन्हें खिला सकते हैं। तो चलिए आज हम ऐसी मज़ेदार रेसिपी बनाएँगे। इसके लिए मैंने यहाँ एक बड़े साइज़ का आलू छील कर लिया है। अब हम नाइफ से आलू के मीडियम पतले पतले स्लाइसेस कट कर लेंगे। ध्यान रखिए, आलू के स्लाइसेस ज़्यादा पतले या ज़्यादा थिक नहीं होने चाहिए। इसका थिकनेस मीडियम ही रहना चाहिए। अगर ज़्यादा थिकनेस वाले स्लाइसेस बनाएँगे तो हमारे पकोड़े अंदर से पकेंगे भी नहीं और क्रिस्पी भी नहीं बनेंगे, इसलिए इसका थिकनेस मीडियम ही रहना चाहिए। तो चलिए हमारी रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ लिया है एक कप बेसन, दो टेबलस्पून राइस आटा, आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक, एक टीस्पून कोरिएंडर पाउडर, आधा टीस्पून अजवाइन को हाथों पे ऐसे क्रश करके लेना है। साथ ही एक टेबलस्पून क्यूमिन सीड भी क्रश करके लेना है। और यहाँ डालेंगे दो पिंच हींग। अब सभी मसाले मिक्स करेंगे। साथ ही यहाँ डालेंगे कटी हुई हरी धनिया के पत्ते। इससे हमारे पकौड़े का टेस्ट और भी बढ़ेगा। और बाद में ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसे अच्छे से फेंट लेंगे। पानी डालते समय ध्यान रखिए कि हमारे पकौड़े का बैटर ज़्यादा गाढ़ा या ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, इसे मीडियम ही रखना होगा। पकौड़े का बैटर अच्छा सॉफ्ट होने तक इसे ऐसे ही फेंटते रहेंगे। ऐसे फेंटने से हमारे पकौड़े हल्के फुल्के और टेस्टी लगते हैं। साथ ही हम यहाँ डालेंगे दो पिंच बेकिंग सोडा। यहाँ हमारा पकौड़े का बैटर रेडी हो चुका है। अब हम चलते हैं इसे फ्राई करने के लिए गैस की ओर। यहाँ हमने कढ़ाई में ऑयल गरम करने के लिए रखा है। जब हमारा ऑयल गरम होने होगा तब हम आलू के स्लाइसेस बैटर में डुबोकर इसको फ्राई करने के लिए कढ़ाई में एक एक करके छोड़ देंगे। यहाँ देखिए हमारे पकौड़े कितने हल्के फुल्के बन रहे हैं। इसे ऐसे ही एक एक करके पलट देंगे। इसे तब तक फ्राई करना है जब तक ये अच्छे से पक न जाए और ब्राउनी कलर आकर ये क्रिस्पी करारे हो न जाए। बन रहे हैं ना हमारे हल्के फुल्के क्रिस्पी और करारे आलू के पकौड़े।
अब हम इस स्टेप पे हमारा गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम पे पकौड़ों को अलटते पलटते रहना है जब तक हमारे पकौड़े अंदर से अच्छे से पके और बाहर की लेयर ब्राउनी होकर क्रिस्पी हो जाए, तब तक इसे ऐसे ही फ्राई करते रहना है। देखिए यहाँ हमारे पकौड़े अंदर से और बाहर से भी अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब हम इसे एक प्लेट में निकालेंगे। ऐसे गर्मा गर्म पकौड़े खाने का मज़ा तो कुछ और ही होता है। अब हम इस पकौड़ों को गर्मा गर्म ही खाएंगे। इसे आप टमाटो केचप या दही के साथ खाएंगे तो इसका मज़ा तो कुछ और ही दुगना बढ़ेगा। आप चाहे तो इसे ऐसे ही खा सकते हैं। सुबह के नाश्ते में चाय के साथ ऐसे आलू के पकौड़े खाएंगे तो इसका मज़ा और भी ज़्यादा आएगा। आप इसे मेहमान हो या घर के बच्चे हो, इन्हें भी ऐसे पकौड़े बनाकर खिला सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही झटपट बनते हैं और आसानी से भी बनते हैं। तो दोस्तों, हमारी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों से शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल में आप नए हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।